Hello students, good evening to all of you. क्या हाल चाल है? I hope ज़बरदस्त होंगे और शानदार तरीके से आप लोगों की तैयारी चल रही होगी। दोस्तों, SSC GD की प्रीवियस ईयर सीरीज चला रहा हूं मैं और इस सीरीज़ में प्रीवियस ईयर मैथ्स और प्रीवियस ईयर रीजनिंग को सॉल्व करा रहा हूं। 2021 के क्वेश्चन पेपर में जो भी मैथ पूछी गई है और रीजनिंग पूछी गई है उनकी शिफ्ट वाइज सोल्यूशन में करा रहा हूँ। ठीक है, तो डेली शाम को सात बजे मैथ्स की क्लास और डेली सुबह छः बजे रीजनिंग की क्लास होती है। और आज की जो मैथ्स की क्लास है इसमें 2 दिसंबर 2021 की सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन लिए हैं। जो लोग लगातार जुड़े हुए हैं उन्हें बता दूं कि एक सॉरी 2 दिसंबर 2021 की जो फर्स्ट शिफ्ट है उसमें मैथ्स के क्वेश्चन मेरे पास जो pdf है उसमें नहीं दिए गए हैं, इसीलिए सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन यहाँ पर लिए हैं आज की इस क्लास में। और जो लोग नए जुड़ रहे हैं उन्हें बता दें कि डेली 2021 में आए गणित के सभी प्रश्नों का शिफ्ट वाइज हल करा रहा हूँ। ठीक है, तो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्लास का सॉल्व pdf जो है वह आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, और डेली सुबह छः बजे रीजनिंग की क्लास होती है तो इसे भी ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आज की क्लास की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक दिया गया है कि यदि किसी लेन देन में हुई हानि विक्रय मूल्य के एक बटे पाँच के बराबर है तो हानि प्रतिशत लगभग कितना है। देखें, अगर विक्रय मूल्य के एक बटे पाँच के बराबर है मतलब ये जो पाँच है ये क्या है, विक्रय मूल्य सेलिंग प्राइस है, और एक क्या है, हानि यानी लॉस है। ठीक है, अगर विक्रय मूल्य हम पाँच मान लें तो पाँच का एक बटे पाँच क्या होगा, एक होगा। यानी कि पाँच अगर हमारा विक्रय मूल्य है, एसपी है, तो इसका एक बटे पाँच एक क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा यानी हानि हो जाएगा। ठीक है, अगर पाँच विक्रय मूल्य है, एक की हानि हो रही है तो क्रय मूल्य कितना रहा होगा, सीपी कितना रहा होगा, छः रहा होगा। छः रहा होगा तभी तो एक की हानि होकर के पाँच में बेचा जाएगा ना। तो हानि प्रतिशत हमें ज्ञात करना है। तो हानि प्रतिशत क्या होगा, हानि यानी एक बटे में क्रय मूल्य छः गुणे सौ। जब इसे सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, पचास बटे तीन, दो से काटेंगे पचास बटे तीन आ जाएगा, तीन से काटेंगे तीन एक कम तीन, तीन छंग अट्ठारह दशमलव हासिल दो आएंगे तो तीन छंग अट्ठारह, तीन छंग अट्ठारह यानी सोलह दशमलव छः छः इस तरह से कंटिन्यू चलता जाएगा। तो यह किसके बराबर होगा, लगभग बराबर होगा सोलह दशमलव छः सात प्रतिशत के। ठीक है, तो सोलह दशमलव छः सात ऑप्शन चार में दिया गया, ऑप्शन चार यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। चालीस प्रतिशत और बीस प्रतिशत की दो क्रमागत छूटें किसकी एकल छूट के समतुल्य होंगी। तो चालीस परसेंट की छूट, चालीस परसेंट की छूट मतलब चालीस की छूट माइनस बीस की छूट, क्योंकि दोनों छूट हैं तो दोनों माइनस में होंगे। और यहाँ पर कौन सा फार्मूला यूज करेंगे, x plus y plus x y बटे में सौ। दोनों छूट हैं, दोनों माइनस, और माइनस माइनस का गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा, प्लस चार दूनी आठ, आठ सौ बटे सौ, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, प्लस आठ आ जाएगा। चालीस और बीस कितना होगा, साठ माइनस के प्लस आठ, यानी कितना आ जाएगा, माइनस का बावन। और माइनस का बावन का मतलब क्या है कि बावन प्रतिशत की छूट। ऑप्शन एक यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। एक सौ दो माइनस सोलह और ये दिया गया है, इसका मान कितना होगा बताना है। तो एक सौ दो माइनस सोलह भागित आठ है, आठ से भाग करेंगे आठ दूनी सोलह आ जाएगा दो। एक सौ दो माइनस दो कितना आ जाएगा सौ, और सौ माइनस दो कितना आ जाएगा अट्ठानबे भागित तीन प्लस पाँच चार नौ, और तीन से भाग करेंगे तो तीन त्रिका नौ, यानी तीन आ जाएगा, छः त्रिक का अट्ठारह माइनस सात, ठीक है, अट्ठानबे भागित अट्ठारह में से सात गया, कितना बचेगा ग्यारह, और ग्यारह प्लस तीन <clears throat> चौदह आ जाएगा, चौदह सत्ते अट्ठानबे, यानी कितना आ जाएगा सात आ जाएगा। ऑप्शन दो राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। रेनू का व्यय उसकी बचत से 120% अधिक है। यदि उसकी आय और व्यय में क्रमशः 25% और 30% की वृद्धि हो जाए तो उसकी बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? सबसे पहले ना हम इसकी व्यय और बचत का जो है अनुपात निकाल लेंगे, रेशियो निकाल लेंगे। 120% का फ्रैक्शन बनाएंगे तो कितना बनेगा, एक सौ बीस बटे सौ, जीरो से जीरो कैंसिल, दो छक्के बारह, दो पंचे दस, छः और पाँच बनेगा। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि यदि रेनू की बचत जो है, रेनू की बचत पाँच है तो उसका जो व्यय है वो कितना है, बचत से 120% अधिक है, यानी पाँच से छः अधिक है तो कितना होगा, ग्यारह होगा, छः पाँच ग्यारह। ठीक है, अगर बचत पाँच है, व्यय ग्यारह है तो आय क्या होगा? आय का मतलब क्या होता है, कितनी कमाई है, और कमाई कैसे पता चलेगी, ग्यारह खर्च करने के बाद पाँच बच रहे हैं, आय बराबर होता है बचत प्लस व्यय। ठीक है, जितना खर्च किया ग्यारह और बचाया कितना पाँच, दोनों को मिला देंगे तो क्या आ जाएगा, आय आ जाएगी, कितना हो जाएगा आय, सोलह हो जाएगी। ठीक है, उसकी आय और व्यय में क्रमशः पच्चीस और तीस की वृद्धि हो जाए तो यहाँ पर इनकी आय को मान लेते हैं एक सौ साठ और व्यय मान लेते हैं एक सौ दस और बचत मान लेते हैं पचास। ठीक है, जीरो अपनी तरफ से बढ़ा लेंगे। अब इसमें पच्चीस परसेंट की वृद्धि होगी 160 में। तो टोटल कितनी आय कितनी बढ़ेगी? 160 का 25% निकाल लेंगे, पच्चीस छक्के एक सौ पचास, हासिल लगे पंद्रह, पच्चीस एकम पंद्रह, पाँच तीस, दस चालीस, इसका 25% कितना आएगा? 40 आएगा। तो 40 आय बढ़ रही है, प्लस हो रही है, और खर्चा कितना बढ़ रहा है? ग्यारह तिया तैंतीस, एक सौ दस का तीस परसेंट निकालेंगे तो 33 खर्चा बढ़ रहा है। अब बताएं, कोई आदमी 40 ज़्यादा रुपए कमा रहा है और 33 ज़्यादा खर्च कर रहा है, इसका मतलब उसकी बचत भी बढ़ जाएगी। कितनी बचत बढ़ेगी? 7 रुपए की बचत बढ़ जाएगी, क्योंकि बचत और व्यय मिला करके कितना होना चाहिए? आय के बराबर होना चाहिए। तो 7 बचत बढ़ेगी किसमें? 50 में से, तो सात बटे पचास गुणे सौ, यानी कितने परसेंट? 14% इसकी बचत में जो है वृद्धि हो जाएगी। ठीक है, ऑप्शन 3 यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। दो संख्याओं के एलसीएम और एचसीएफ क्रमशः <clears throat> पैंतीस सौ चौंसठ और इक्यासी हैं। यदि वे संख्याएं 324 और x हैं तो x के अंकों का योग ज्ञात करो। तो संख्याओं का गुणनफल दोस्त किसके बराबर होगा? x इंटू दो सौ चौबीस बराबर होगा एलसीएम और एचसीएफ के, तो पैंतीस सौ चौंसठ गुणे इक्यासी के बराबर होगा। ठीक है, इक्यासी से काट लेंगे तो इक्यासी एक कम इक्यासी, इक्यासी चौको चार एक कम चार, चार अट्ठे बत्तीस। ठीक है, x बराबर क्या आ जाएगा? चार इधर पक्षांतर कर देंगे तो चार अट्ठे बत्तीस, चार डे छत्तीस, चार एक कम चार। X का मान आ गया है आठ सौ इक्यानवे और x के अंकों का योग ज्ञात करना है तो अंकों के योग निकालेंगे, आठ प्लस नौ प्लस एक, नौ आठ सत्रह एक अट्ठारह आ जाएगा। ऑप्शन एक यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। एक व्यक्ति शांत जल में 9 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से नाव चला सकता है। उसे धारा की दिशा में 33 किलोमीटर जाने और धारा की विपरीत दिशा में 21 किलोमीटर जाने में बराबर समय लगता है। धारा की चाल किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात करो। देखिए, शांत जल में नाव की चाल क्या है? 9 किलोमीटर प्रति घंटे है और धारा की दिशा में नाव की चाल बढ़ जाएगी ना, जितनी धारा की चाल होगी उतनी नाव की चाल और बढ़ जाएगी, यानी जो टोटल चाल होगी वह नाव की चाल प्लस धारा की चाल हो जाएगी। धारा की दिशा में अनुकूल चाल है ना, धारा की दिशा में इसे बोला जाता है अनुकूल चाल। और अनुकूल चाल क्या होगी? नाव की चाल प्लस धारा की चाल, तो 9 प्लस धारा की चाल अगर x मान ले तो 9 प्लस x हो जाएगा। और धारा की विपरीत दिशा में विपरीत दिशा में, इसे बोला जाता है प्रतिकूल चाल। और यह क्या हो जाएगी, नौ माइनस एक्स। धारा जो है वह नौ को पीछे ढकेलेगी, तो अब धारा की चाल के बराबर यहाँ पर चाल कम हो जाएगी। ठीक है, यह दोनों अनुकूल और प्रतिकूल चालें हो गई हैं। 33 किलोमीटर जाने में धारा की दिशा में, तो 33 किलोमीटर टोटल दूरी है, धारा की दिशा में जाने में यानी 9 प्लस एक्स की स्पीड से जाने में जितना समय लग रहा है, टोटल डिस्टेंस बटे स्पीड, यह टोटल समय है जितना लग रहा है, यह बराबर है 21 किलोमीटर धारा के विपरीत दिशा में जाने में, ठीक है, बटे 9 माइनस एक्स। और यह दोनों समय बराबर हैं क्योंकि बोला जा रहा है कि जाने में बराबर समय लगता है। तो धारा की चाल हमें ज्ञात करनी है। तीन से काटेंगे, तीन सत्ते इक्कीस होगा और, और यहाँ पर ग्यारह, तीन ग्यारह आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। नौ माइनस एक्स को इधर भेज देंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह नहीं निन्यानवे माइनस ग्यारह एक्स और नौ सत्ते तिरसठ प्लस सात एक्स, ग्यारह एक्स इधर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, ग्यारह और सात अट्ठारह एक्स, और तिरसठ इधर जा कर के घट जाएगा तो बचेगा छः, और नौ में से छः गया तीन, छत्तीस बचेगा। एक्स बराबर कितना आ जाएगा, अट्ठारह तिया छत्तीस। यानी x क्या है दोस्त, x यहाँ पर है धारा की चाल, और धारा की चाल कितनी आ गई है, सॉरी अट्ठारह दूनी छत्तीस, नौ की चाल कितनी आ गई है, दो यूनिट आ गई है, दो किलोमीटर प्रति घंटे आ गई है, दो किलोमीटर प्रति घंटे। ठीक है, ऑप्शन चार यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, अट्ठारह दूनी छत्तीस। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। आठ क्रमिक सम संख्याओं का औसत पैंसठ है, यदि अगली चार क्रमिक सम संख्याएं शामिल की जाएं तो सभी संख्याओं का औसत कितना होगा। देखिए, जैसे हम किसी आ, कोई भी आ, सम संख्याएं दी गई हैं उनका औसत कुछ भी दिया रहे, अगर एक अगली क्रम आ, क्रम से एक अगली सम संख्या उसमें शामिल करी जाएगी तो औसत एक बढ़ जाएगा। ठीक है, और जब अगली चार क्रमिक सम संख्याएं इसमें शामिल करी जाएंगी तो औसत चार बढ़ जाएगा, यानी पैंसठ है प्लस चार हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, उनहत्तर। ऑप्शन तीन सही हो जाएगा। इसे आप ऐसे देख सकते हैं कि दो और चार का औसत कितना है, चार और दो बटे दो यानी तीन है इनका औसत, दो क्रमिक सम संख्याओं का औसत तीन है। अगर इसमें एक अगली संख्या भी शामिल कर दी जाए तो अब औसत कितना होगा, तो छः चार दस दो बारह, बारह बटे तीन यानी तीन चौको बारह। अब इनका औसत चार होगा, कितना हो रहा है, प्लस एक हो रहा है। इसी तरह से यहाँ पर जितनी सम संख्याएं शामिल होंगी, क्रम क्रमिक सम संख्या है, उतना ही औसत यहाँ पर बढ़ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में।
एक व्यापारी के पास 80 केजी चावल है जिसकी कुछ मात्रा वह 15% के लाभ पर तथा शेष 5% की हानि पर बेचता है। पूरे लेन देन में उसे 12% का लाभ प्राप्त होता है। उसने चावल की कितनी मात्रा को 15% के लाभ पर बेचा? एलिगेशन लगा देंगे, 15% का लाभ पर बेच रहा है, 5% की हानि पर बेच रहा है, ठीक है। पूरे लेन देन में उसे 12% का लाभ होता है, तो 15 में से 12 घटा देंगे कितना आ जाएगा 3, और 12 में से 5 घटा देंगे तो 12 माइनस माइनस 5 है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्या हो जाएगा 12 5 17 इधर आ जाएगा, ठीक है। तो 17 अनुपात 3 के अनुपात में यहाँ पर चावल हैं, और 17 और 3 कितना होगा 20 यूनिट होगा टोटल। 20 यूनिट बराबर 80 केजी चावल के है, एक यूनिट बराबर 20 चौको 80 यानी 4 केजी चावल के है। पूछा जा रहा है कि चावल की कितनी मात्रा, कितने केजी, 15% लाभ पर, और 15% लाभ पर कितनी मात्रा, 17 यूनिट मात्रा यह बेच रहा है, तो 17 यूनिट बराबर क्या होगा, 17 चौको अड़सठ यानी 68 केजी चावल हो जाएगा। ऑप्शन 2 यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रह रहा है किसी भी प्रश्न में तो कमेंट करके बता सकते हैं क्वेश्चन नंबर के साथ, ठीक है। और बाकी क्लास आपको कैसी लग रही है यह भी आप कमेंट करके बताइए, और क्लास अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें। क्वेश्चन नंबर 9 दिया गया है कि एक शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल पच्चीस रूट दो पाई वर्ग सेंटीमीटर है। यदि शंकु की ऊंचाई इसके आधार की त्रिज्या के बराबर है, ऊंचाई जो है वह त्रिज्या के बराबर है, तो शंकु का आयतन दशमलव के दो स्थानों तक सही कितना होगा। तो सबसे पहले तो शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल पता होना चाहिए क्या होता है। वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है पाई आर एल, ठीक है। अब देखें एल क्या होता है शंकु में, एल होती है यह तिरछी लंबाई, और एल कैसे हम निकाल सकते हैं शंकु में, ऊंचाई और त्रिज्या के वर्गों के योग को जोड़ करके उनका वर्गमूल निकाल लिया जाए, ठीक है, क्योंकि यह होती है ऊंचाई एच और यह होता है त्रिज्या आर, ठीक है। एल बराबर क्या होता है, एल स्क्वायर बराबर R square plus H square. और यहाँ पर बोला क्या जा रहा है कि शंकु की ऊंचाई इसके आधार की त्रिज्या के बराबर है, तो एल स्क्वायर बराबर बराबर हो जाएगा R square plus H square की जगह पर ही क्या लिख लेंगे, आर स्क्वायर ही लिख लेंगे, क्योंकि एच बराबर क्या है, आर के है, ऊंचाई बराबर है त्रिज्या के, ठीक है। तो एल स्क्वायर बराबर हो जाएगा टू आर स्क्वायर, एल बराबर हो जाएगा आर इंटू रूट दो, ठीक है। तो एल का मान आर इंटू रूट दो है और आर कितना है, हमें निकालना है क्योंकि वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल यहाँ पर दिया गया है। ये वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल पच्चीस रूट दो पाई के बराबर है। पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा। आर इंटू एल का मान कितना है, R into root two, R into root two बराबर कितना है, पच्चीस रूट दो। रूट दो से रूट दो कैंसिल, आर स्क्वायर बराबर पच्चीस, तो आर बराबर कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। अब शंकु का आयतन क्या होता है, एक बटे तीन pi R square into H, तो एक बटे तीन गुणे बाईस बटे सात इंटू आर स्क्वायर और एच, एच और आर बराबर ही है तो आर का क्यूब डायरेक्ट कर देंगे एक सौ पच्चीस, ठीक है। तीन सत्ते इक्कीस। अच्छा, अगर हमें लगभग में पता चल जाए तो हम यहाँ पर अनुमान से सॉल्व कर सकते हैं। तीन सत्ते इक्कीस से ये बाईस हम हटा देंगे तो एक सौ पच्चीस के आसपास आना चाहिए, ठीक है। और क्योंकि नीचे संख्या सात त्रिक इक्कीस छोटी है, इसका मतलब है कि एक सौ पच्चीस से थोड़ा सा बड़ा मान आएगा, थोड़ा सा एक सौ पच्चीस से ज़्यादा वैल्यू आएगी, क्योंकि नीचे संख्या क्या है, सात त्रिक इक्कीस है। देखो बाईस बटे इक्कीस गुणे कितना है, एक सौ पच्चीस है। तो यहाँ पर एक दशमलव कुछ में आएगा ना, और जब एक दशमलव कुछ में आएगा एक सौ पच्चीस से गुणा करेंगे तो एक सौ पच्चीस से थोड़ा सा ज़्यादा कुछ ना कुछ आंसर में आएगा। तो एक सौ पच्चीस से ज़्यादा कहाँ पर है, एक सौ तीस दशमलव नौ पाँच है, और यही हमारा आंसर सही हो जाएगा। अगर हम चाहें तो इसे सॉल्व करके देख सकते हैं, हमारा आंसर कितना आ जाएगा, एक सौ तीस दशमलव नौ पाँच आ जाएगा। एक सौ चौबीस दशमलव आठ पाँच की कोई संभावना ही नहीं है, क्योंकि एक सौ चौबीस दशमलव आठ पाँच तो एक सौ पच्चीस से कम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। रमेश ने सुरेश की तुलना में तीस प्रतिशत अधिक निवेश किया, सुरेश ने अरुण की तुलना में चालीस प्रतिशत कम निवेश किया, जिनसे जिसने आठ हज़ार का निवेश किया था। रमेश और सुरेश द्वारा निवेशित राशियों के बीच अंतर रुपए में ज्ञात कीजिए। देखो कौन कौन है, रमेश, सुरेश और अरुण। सुरेश ने अरुण की तुलना में 40% कम निवेश किया। अगर अरुण ने 100 निवेश किया तो सुरेश ने 60 निवेश किया। और रमेश ने सुरेश की तुलना में 30% अधिक, इसका 30% क्या होगा, तीन छंग अट्ठारह, अट्ठारह अधिक इसमें निवेश किया तो 78 का निवेश किया है रमेश ने, ठीक है। अब कहा जा रहा है कि जिसने 8000 का निवेश किया था, यानी अरुण ने 8000 का निवेश किया था, 100 यूनिट बराबर, 100 यूनिट बराबर कितने रुपए के है, 8000 रुपए के है। तो रमेश और सुरेश द्वारा निवेशित राशियों के बीच अंतर ज्ञात करो, इनके बीच का अंतर कितना है, 18 यूनिट है। 18 यूनिट बराबर क्या होगा, अट्ठारह अट्ठे एक सौ चवालीस, एक यूनिट बराबर 80 है तो 18 यूनिट बराबर 1440 रुपये होगा। बस हमारा आंसर यहाँ पर आ जाएगा 1440, यानी ऑप्शन 4 सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में।
एक स्पोर्ट स्टोर अपनी वस्तुओं पर उन्नीस प्रतिशत की छूट देता है और ऑनलाइन वॉलेट से भुगतान करने वाले ग्राहकों को घटे हुए मूल्य पर दो प्रतिशत की अतिरिक्त छूट देता है। यदि कोई ग्राहक अट्ठारह हज़ार मूल्य का खेल का सामान खरीदता है और ऑनलाइन वॉलेट के जरिए भुगतान करता है तो उस ग्राहक को कितनी धनराशि भुगतान करना होगा? अट्ठारह हज़ार की वस्तु है जो इसमें उन्नीस परसेंट की छूट देगा तो इक्यासी परसेंट में बेचेगा और फिर इसमें दो परसेंट की और छूट देगा तो अट्ठानवे परसेंट में बेचेगा। इसे सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो जीरो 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 एक दो तीन जीरो कैंसिल हो जाएंगे। अब यहाँ पर इनका गुणा कर लेते हैं, आठ एक कम आठ और आठ अट्ठे चौंसठ। इकाई के अंक में क्या आना चाहिए, चार आना चाहिए और उसके बाद लगेगा पॉइंट। तो यहाँ पर चार कहाँ पर है, ये यहाँ पर चार आपको देखने को मिल जाएगा ऑप्शन तीन में। बस ऑप्शन तीन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि एक अंक के बाद दशमलव है, इसके चार के तुरंत बाद दशमलव लग जाएगा क्योंकि बटे में क्या है, दस है। तो यहाँ पर देखिए चार के बाद तुरंत दशमलव लगा हुआ है और इकाई के अंक में चार है, बस ये हमारा आंसर आ जाएगा। अब हम चाहें तो इसको गुणा करा कर देख सकते हैं। जब इसका गुणा कराएंगे तो चौदह हज़ार दो सौ अट्ठासी दशमलव चार आएगा, लेकिन हमें परीक्षा में प्रश्न जल्दी करना है तो हम ऑप्शन का यूज भी करेंगे, हम इकाई के अंक से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, जो भी अप्रोच आसान होगा सबसे उसे हम यूज करेंगे। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि चार पक्षी ए बी सी डी एक जंगल के चारों ओर उड़ते हैं। वे क्रमशः 27 मिनट, 30 मिनट, 45 मिनट और 60 मिनट में जंगल का एक चक्कर पूरा करते हैं। यदि वे एक साथ उड़ना शुरू करते हैं तो कितने घंटे बाद वे आरंभिक बिंदु पर पुनः मिलेंगे। इसके लिए हमें क्या करना होगा कि इन सभी संख्याओं का एलसीएम निकालना होगा। ठीक है, और सब मिनट में दिए गए हैं तो 27, 30, 45 और 60 को लिखेंगे, इनका एलसीएम निकाल लेंगे। दो से भाग कर देंगे तो 27, 15, 45, 30 आ जाएगा। ठीक है, फिर से दो से भाग करेंगे तो 27, 15, 45 और 15 आ जाएगा। तीन से भाग कर देंगे, तीन नवा सत्ताईस, तीन पच्चीस पंद्रह और यहाँ पर पंद्रह और तीन पच्चीस पंद्रह आ जाएगा। फिर से एक बार तीन से भाग कर देंगे तो तीन तरफ का नौ, पाँच, तीन पच्चीस पंद्रह, पाँच आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कौन कौन सी संख्या हमें मिली, दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे पाँच। ठीक है, तो पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, और तीन दूनी छः, छः दूनी बारह गुणे बारह। टोटल कितने यहाँ पर मिनट हो गए हैं, बारह पंचे साठ और बारह चौको अड़तालीस और छः चौवन। पाँच सौ चालीस मिनट के बाद यह पुनः आरंभिक बिंदु पर मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर पूछा है कितने घंटे बाद। यह 540 मिनट है तो 540 मिनट को घंटे में बदल लेंगे, 540 बटे साठ कर देंगे, कितना जगह छः नहीं है चौवन, यानी नौ घंटे बाद। ऑप्शन चार यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। बारह व्यक्ति 20 मीटर लंबा गड्ढा आठ दिनों में खोद सकते हैं और उसी चौड़ाई और गहराई वाला 30 मीटर का गड्ढा छः दिनों में खोदने के लिए आवश्यक व्यक्तियों की संख्या ज्ञात करो। तो एम डी एच बटे डब्ल्यू वाला फार्मूला यहाँ पर लगा देंगे, M one into D one आठ दिनों में, बारह व्यक्ति आठ दिनों में बटे डब्ल्यू वन यानी बीस मीटर लंबा गड्ढा है तो ये क्या है, काम है, बीस मीटर लंबा गड्ढा खोद रहे हैं, बराबर होगा एम टू डी टू बटे डब्ल्यू टू में। तो एम टू हमें निकालना है, कितने व्यक्तियों की आवश्यकता होगी, एम कितने व्यक्ति लगेंगे हमें निकालना है। समान चौड़ाई और गहराई वाला तीस मीटर का गड्ढा, गड्ढे की जो लंब-, लंबाई है या गहराई है वो तीस मीटर है। ठीक है, छः दिनों में खोदने के लिए टाइम जो है वो छः दिन का है, तो छः से काटेंगे छः पंचे तीस, पाँच से काटेंगे पाँच चौको बीस, चार से काटेंगे चार तिया बारह, कितने लोग मिल करके आठ त्रिक के चौबीस, चौबीस लोग मिल करके खोद लेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। एक वस्तु तीन सौ पचास रुपये में खरीदी गई और पाँच सौ में बेची गई, प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए दशमलव के दो सही स्थानों तक। तो 350 में खरीदी गई और 500 में बेची गई, तो 150 का लाभ मिला 350 में से, लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे क्या कर देंगे, 100 कर देंगे, जीरो से जीरो काटेंगे, पाँच तिया पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, तीन सौ बटे सात आ जाएगा और सात से भाग कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सात चौको अट्ठाईस, दो सात दूनी चौदह, छः सात अट्ठे छप्पन। तो बयालीस दशमलव आठ से शुरुआत होने वाला कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन तीन है, बयालीस दशमलव आठ छः यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। कीर्ति की तुलना में राधा की कार्यकुशलता आधी है। कीर्ति और राधा को लिख लेते हैं, और कीर्ति की तुलना में राधा की कार्यकुशलता आधी है, यानी कीर्ति की क्षमता अगर दो है तो राधा की कितनी है, एक है क्षमता। राधा एक काम को अकेले पूरा करने में तीस दिन का समय लेंगी। अगर राधा को तीस दिन का समय लग रहा है मतलब काम कितना है, तीस गुणे एक है, क्योंकि राधा की क्षमता एक दिन में एक काम करने की है। टोटल काम कितना है, तीस गुणे एक। ठीक है, यदि राधा और कीर्ति दोनों एक साथ मिलकर काम करती तो उन्हें काम पूरा करने में कितने दिन का समय लगेगा? कीर्ति और राधा मिल जाएंगी, एक दिन का काम, एक दिन में कितना काम होगा, दो प्लस एक तीन काम होगा, और टोटल तीस काम करने में कितना समय लगेगा, तीन दहमा तीस यानी दस दिन का समय लगेगा। ऑप्शन तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह में दिया गया है, एक परीक्षा में विद्यार्थियों को उत्तीर्ण होने के लिए पैंतीस प्रतिशत अंक लाने अनिवार्य हैं। यदि सुनीता को एक सौ पैंतालीस अंक मिले और वह तेईस अंकों से अनुत्तीर्ण रही यानी फेल रही तो परीक्षा का पूर्णांक कितना था? इसका मतलब है कि पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस में से तेईस अगर अंक और मिल जाते तो उसे पैंतीस परसेंट अंक मिल जाते, क्योंकि पैंतीस परसेंट में वह पास हो जाती। तो पैंतीस प्रतिशत बराबर क्या होगा, एक सौ पैंतालीस प्लस तेईस कर देंगे, जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ अड़सठ आ जाएगा। ठीक है, सात से काटेंगे, सात पंचे पैंतीस, सात दूनी चौदह, सात चौको अट्ठाईस, पाँच प्रतिशत बराबर चौबीस। और परीक्षा का पूर्णांक यानी हंड्रेड परसेंट का मान हमें निकालना है तो कितना आ जाएगा, चौबीस बटे पाँच गुणे सौ, पाँच दूनी दस, बीस से गुणा कर देंगे चौबीस को, कितना आ जाएगा, चार सौ अस्सी आ जाएगा। यानी परीक्षा को जो पूर्णांक था वह कितना था, चार सौ अस्सी नंबर का था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह दिया गया है, एक व्यक्ति पचास हजार की धनराशि चार प्रतिशत की वार्षिक साधारण ब्याज दर पर तीन वर्षों के लिए उधार ली। उसने तुरंत यह राशि एक अन्य व्यक्ति को छः सही एक बटे चार प्रतिशत की वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर तीन वर्षों के लिए उधार दे दी। इस लेन देन में उसे प्रतिवर्ष होने वाला लाभ ज्ञात करो। देखो, चार परसेंट की ब्याज की दर पर उधार लेता है और छः सही एक बटे चार प्रतिशत की दर से ब्याज की दर पर उधार दे देता है किसी को, तो उसे जो लाभ मिलेगा वह कितने प्रतिशत मिलेगा। हम बाद वाली दर में पहले वाली दर को घटा लेते हैं, तो छः चौका चौबीस एक पच्चीस बटे चार प्रतिशत माइनस चार प्रतिशत, चार चौको सोलह बचेगा कितना, नौ बटे चार प्रतिशत। तो नौ बटे चार प्रतिशत का उसे लाभ मिलेगा। ठीक है, प्रत्येक वर्ष में, क्योंकि एक वर्ष में इतना इतने परसेंट का गैप आ रहा है, तो एक वर्ष में नौ बटे चार प्रतिशत का उसे लाभ मिलेगा। बस हम पचास हजार की राशि का नौ बटे चार प्रतिशत निकाल लेंगे, तो नौ बटे चार सौ, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा और चार से काटेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ पच्चीस आ जाएगा, गुणे नौ है, गुणा करा देंगे, नौ पंचे पैंतालीस, नौ दूनी अट्ठारह और चार बाईस, नौ कम नौ और दो ग्यारह, कितने रुपए आ जाएगा, ग्यारह सौ पच्चीस रुपये आ जाएगा। ऑप्शन दो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है।
क्वेश्चन नंबर 18, एक निश्चित धनराशि पर साधारण ब्याज की समान वार्षिक दर से तीन वर्ष बाद प्राप्त मिश्र धन सात हज़ार चार सौ पचासी है और आठ वर्ष बाद प्राप्त मिश्र धन नौ हज़ार नौ सौ साठ है। यदि ब्याज की दर पहले से दोगुनी कर दी जाए तो साधारण ब्याज की दर से उतनी ही राशि पर सात वर्ष के बाद प्राप्त मिश्र धन कितने रुपए होगा। देखो ब्याज की जो दर है वह साधारण ब्याज की समान वार्षिक दर है, ठीक है। इसका मतलब है कि प्रत्येक वर्ष बराबर ब्याज मिलेगा। अगर तीन वर्ष बाद मिश्रधन चौहत्तर सौ पचासी है और आठ वर्ष बाद मिश्रधन नौ हज़ार नौ सौ साठ है, ठीक है, तो इसका मतलब है कि टोटल पाँच वर्षों में, क्योंकि पाँच वर्ष का गैप है ना बीच में, पाँच वर्ष में ब्याज कितना मिला है, दोनों मिश्रधनों का अंतर निकालेंगे, नौ हज़ार नौ सौ साठ में से सात हज़ार चार सौ पचासी को माइनस कर देंगे, कितना बचेगा पाँच और आठ सात पंद्रह, और यहाँ पर आठ बचेगा, आठ में से चार घटेगा तो चार आ जाएगा, और यहाँ पर कितना बचेगा नौ, नौ में से सात घटा तो दो। पाँच वर्षों में चौबीस सौ पचहत्तर का ब्याज टोटल इसे प्राप्त होगा, ठीक है। राशि पर सात वर्ष के बाद प्राप्त मिश्रधन निकालना है। तीन वर्ष के बाद प्राप्त मिश्रधन कितना है, चौहत्तर सौ पचासी है, और आठ वर्ष के बाद प्राप्त मिश्रधन कितना है, निन्यानवे सौ साठ है। एक वर्ष में ब्याज हम अगर निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच से भाग कर देंगे, पाँच चौको बीस, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच पच्चे पच्चीस, चार सौ पंचानवे आ जाएगा। और आठ वर्ष के बाद जो हमें मिश्रधन प्राप्त हुआ है, अगर इसमें हम एक वर्ष का ब्याज घटा दें तो सात वर्ष में प्राप्त मिश्रधन हमें प्राप्त हो जाएगा। तो सात वर्ष में प्राप्त मिश्रधन जो है वह कितना होगा, निन्यानवे सौ साठ माइनस चार सौ पंचानवे, क्योंकि सात वर्ष में जितना मिश्रधन प्राप्त होगा उसमें अगर एक वर्ष का ब्याज और जुड़ेगा तो आठ वर्ष का मिश्रधन मिल जाएगा। तो इसे घटाकर हम सात वर्ष के मिश्रधन में आ जाएंगे, पाँच और यहाँ पर बचेगा पाँच, तो नौ छः पंद्रह यानी छः आ जाएगा, और यहाँ पर बचेगा आठ, आठ में से चार गया तो चार और बचा कितना नौ, चौरानवे सौ पैंसठ यानी ऑप्शन एक यहाँ पर सही हो जाएगा। चौरानवे सौ पैंसठ रुपये सात वर्षों में प्राप्त मिश्रधन हो जाएगा। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस दिया गया है, एक व्यक्ति ने एक निश्चित धनराशि को साधारण ब्याज की दर पर पाँच प्रतिशत वार्षिक दर पर दो वर्ष के लिए निवेश किया, जबकि एक अन्य व्यक्ति ने उतनी ही धनराशि को उसी अवधि के लिए चार प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर निवेश किया। साधारण ब्याज दर पर प्राप्त ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज दर पर प्राप्त ब्याज से एक सौ चौरासी रुपये अधिक है, तो निवेश की गई धनराशि ज्ञात करो।
देखो अगर चार परसेंट ब्याज पर चक्रवृद्धि ब्याज है तो चार परसेंट का फ्रैक्शन बनाएंगे, एक बटे पच्चीस आ जाएगा, और दो वर्षों के लिए निवेशित किया जा रहा है तो मूलधन मान लेते हैं कि छः सौ पच्चीस है। एक वर्ष का ब्याज कितना होगा इसमें पच्चीस, और दूसरे वर्ष का ब्याज पच्चीस होगा और इस पच्चीस पर ब्याज मिलेगा वह एक हो जाएगा, यानी पच्चीस पच्चीस पचास प्लस एक कितना हो जाएगा इक्यावन, इक्यावन रुपये चक्रवृद्धि ब्याज है। ठीक है, और अब अगर इसमें 625 में पाँच परसेंट का ब्याज और पाँच पाँच दस परसेंट ब्याज हो जाएगा ना, क्योंकि दो वर्ष है, साधारण ब्याज की दर है, तो दस परसेंट का ब्याज अगर इसमें निकालें तो कितना हो जाएगा, बासठ दशमलव पाँच रुपये हो जाएगा साधारण ब्याज। अब हमें अंतर दिया गया है कितना है, एक सौ चौरासी रुपये है। यहाँ पर देखेंगे कितना ज़्यादा है, दस एक ग्यारह, ग्यारह दशमलव पाँच, ग्यारह दशमलव पाँच बराबर है एक सौ चौरासी के। दशमलव हटाएंगे इधर जीरो आ जाएगा, ठीक है, और पाँच से काट देंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह, तीन अट्ठारह, तो पाँच छः के तीस, पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है, और तेईस से काटेंगे तो तेईस एक कम तेईस, बचेगा कितना सात और छः तेरह, फिर तीन छंग अट्ठारह और छः बार चला जाएगा तो एक यूनिट बराबर आ जाएगा सोलह रुपए के। ठीक है, निवेश की गई राशि ज्ञात करना है तो 625 यूनिट का मान बताना है। 625 बराबर क्या हो जाएगा, 625 गुणे सोलह यानी कि दस हजार रुपए। ऑप्शन तीन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर बीस, दस महिलाएं किसी काम को पंद्रह दिनों में पूरा कर सकती हैं, उसी काम को पंद्रह पुरुष पाँच दिनों में पूरा कर सकते हैं। दस महिलाओं ने काम करना शुरू किया और तीन दिन बाद पांच महिलाओं के स्थान पर पांच पुरुषों को काम पर लगा दिया गया। काम कितने दिनों में पूरा हो जाएगा? देखो, दस महिलाएं किसी काम को पंद्रह दिन में कंप्लीट करती हैं, ठीक है, और उसी काम को पंद्रह पुरुष पाँच दिन में कंप्लीट करते हैं, तो दस महिलाएं गुणे पंद्रह या टोटल काम है, और बराबर होगा पंद्रह पुरुषों का पाँच दिनों के काम के, दोनों काम बराबर होंगे। पंद्रह से पंद्रह कैंसिल हो जाएगा, पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस। अगर रेशियो बनाया जाए वोमेन और मैन का तो कितना बनेगा, एक बटे दो, दो इधर चला जाएगा तो एक बटे दो आ जाएगा, एम इधर आ जाएगा। तो एक महिला की क्षमता है एक यूनिट काम करने की और एक पुरुष की क्षमता है दो यूनिट काम करने की। ठीक है, तो यहाँ से हम सबसे पहले टोटल काम निकाल लेते हैं, चाहे यहाँ से या फिर यहाँ से, क्योंकि पंद्रह पुरुष पाँच दिनों में काम कर रहे हैं और एक पुरुष की क्षमता है दो यूनिट काम करने की, तो टोटल कितना काम कंप्लीट, टोटल काम कितना होगा, यहाँ पर एम का मान रख देंगे तो पंद्रह दूनी तीस और तीन पच्चीस पंद्रह, कितना एक सौ पचास टोटल काम होगा। और दस महिलाओं ने अगर काम शुरू किया है तो एक महिला एक यूनिट काम करेगी एक दिन में, तो दस महिलाएं काम करेंगी एक दिन में दस काम, दस यूनिट काम होगा और तीन दिन बाद तीन दिन तक काम होगा तो दस तिया तीस काम हो जाएगा। तीस काम इसमें से माइनस कर देंगे, काम बचेगा कितना, एक सौ बीस काम बचा। और अब पांच महिलाओं के स्थान पर पांच पुरुष आ गए हैं, यानी अब पांच महिलाएं हैं और पांच पुरुष हैं, तो पांच महिलाओं की क्षमता कितनी होगी, पाँच कम पाँच होगी, और प्लस पांच पुरुषों की क्षमता कितनी होगी, पाँच दूनी दस, यानी टोटल क्षमता कितनी होगी पंद्रह। तो काम कितने दिनों में पूरा हो जाएगा, यानी पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, आठ दिन तो यहाँ पर टोटल लगेंगे, और इसके पहले तीन दिन तक काम हुआ है तो आठ और तीन टोटल कितने दिन लगेंगे, ग्यारह दिन लगेंगे। काम ग्यारह दिनों में कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। एक लाख उनसठ हज़ार दो सौ पचास रुपये की धनराशि ए बी सी और डी में इस प्रकार बांटी जाती है कि ए और बी का हिस्सा एक अनुपात दो, बी और सी का हिस्सा दो अनुपात पाँच, सी और डी का हिस्सा दो अनुपात तीन के अनुपात में होता है। ए का हिस्सा कितना होगा? तो ए बी सी और डी इनका अनुपात हम लिख लेंगे एक तीन, और बी अनुपात सी दो पाँच, और सी अनुपात डी दो तीन। अब देखिए यहाँ पर हम कैसे सॉल्व करेंगे, क्योंकि हम सबसे पहले निकालेंगे ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, ठीक है। और यह निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो तीन इधर आगे बढ़ा देंगे, तीन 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 है ना, तीन आगे बढ़ा देंगे। इधर देखिए दो है तो दो इधर आगे बढ़ा देंगे और इधर पाँच आगे बढ़ा देंगे, इधर आगे दो बढ़ा देंगे तो दो दो। आपको भी यही कर लेना है, इस तरह से प्रश्न को सॉल्व कर लेना है, ठीक है। और जब इनका गुणा करा लेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन पच्चीस पंद्रह और पंद्रह तिया पैंतालीस आ जाएगा अनुपात, पाँच दूनी दस, दस तिया तीस आ जाएगा अनुपात, तीन दूनी छः और छः दूनी बारह आ जाएगा अनुपात, दो दूनी चार आ जाएगा। यानी कि A B C D A B और सी और डी का अनुपात कितना है, चार बारह तीस और पैंतालीस। इन सभी का योग जो है वह कितना है, क्योंकि सब मिला करके कितने हैं, एक लाख उनसठ हज़ार दो सौ पचास। तो सबको जोड़ेंगे तो पाँच दो सात और सात चार ग्यारह का एक हासिल लगा एक, पाँच तीन आठ एक नौ नौ, इक्यानवे यूनिट बराबर कितना है, एक लाख उनसठ हज़ार दो सौ पचास। ठीक है, इक्यानवे से इसे भाग कर देंगे क्योंकि हमें बताना है ए का हिस्सा, तो चार यूनिट का मान निकालना है। सबसे पहले एक यूनिट का मान निकालेंगे तो इक्यानवे से इसे कर देंगे भाग, और जब इक्यानवे से भाग करेंगे तो यहाँ पर हम भाग करके देख लेते हैं, एक उनसठ दो सौ पचास इक्यानवे से भाग कर लेते हैं तो एक बार जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा आठ, और यहाँ पर पंद्रह में से नौ गया छः, दो आ जाएगा, नौ छः के चौवन, नौ सत्ते तिरसठ, तो सात बार जाएगा, नौ सात एक कम सात, सात नौ तिरसठ, बचेगा कितना पाँच, और इधर बचेगा चार, यहाँ पे आ जाएगा पाँच। अब पाँच बार चला जाएगा तो कितना आ जाएगा सत्रह सौ पचास, एक यूनिट बराबर आ जाएगा सत्रह सौ पचास। और हमें चार यूनिट का मान निकालना है क्योंकि ए का हिस्सा ज्ञात करना है, तो सत्रह सौ पचास गुणे चार कर देंगे, जीरो चार पंचे बीस का जीरो, हासिल लगे दो, चार सत्ते अट्ठाईस और दो तीस का जीरो, हासिल लगे तीन, चार कम चार तीन सात, कितना आ जाएगा सात हजार आ जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर बाईस दिया जा रहा है कि निम्नलिखित व्यंजक को सरल कीजिए। यह दिया गया है और इसे सरल करना है। ठीक है, देखने में बहुत मुश्किल लग रहा है लेकिन है उतना ही आसान। चलिए इसे सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। इक्कीस माइनस अट्ठारह गुणे दो करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस के अट्ठारह दूनी छत्तीस आ जाएगा, माइनस छत्तीस और माइनस इधर लगा हुआ है, माइनस के चार प्लस पंद्रह गुणित, यहाँ पर देखिए पाँच भागित चार माइनस सात यानी पाँच बटे कितना आ जाएगा तीन आ जाएगा, लेकिन माइनस का आ जाएगा तो माइनस यहाँ पर लगा देंगे, माइनस के पाँच बटे तीन आ जाएगा। ठीक है, और भागित क्योंकि यहाँ पर यह ब्रैकेट लगा हुआ है और इधर भागित लिखा हुआ है चार इंटू माइनस के पाँच, तो भागित कितना भाग को गुणा लिख देंगे और एक बटे चार गुणे पाँच यानी एक बटे कितना हो जाएगा बीस, माइनस के एक बटे बीस हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि इसके साथ ब्रैकेट लगा हुआ है इसलिए पहले इसे सॉल्व करेंगे। कितना आ जाएगा एक बटे बीस आ जाएगा। इसे जब सॉल्व करेंगे तो तीन पच्चीस पंद्रह पाँच आ जाएगा, माइनस और माइनस गुणा होकर के प्लस हो जाएगा ये। ठीक है, और पाँच से काटेंगे तो पाँच चौको बीस आ जाएगा, बचेगा कितना प्लस पाँच बटे चार <coughs> बचेगा, और नीचे कितना आ जाएगा चौदह दूनी अट्ठाईस, माइनस का अट्ठाईस और प्लस सात यानी माइनस का इक्कीस आ जाएगा। इक्कीस माइनस सत्ताईस कितना होगा माइनस के पंद्रह होगा, और माइनस इधर माइनस के चार और प्लस पाँच बटे चार तो चार चौको सोलह, माइनस के सोलह और प्लस के पाँच कितना आ जाएगा माइनस का ग्यारह बटे चार।
बटे कितना है, माइनस के इक्कीस है। ये ब्रैकेट ओपन हो जाएगा, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो माइनस के पंद्रह प्लस ग्यारह बटे चार बटे कितना है, इक्कीस है, माइनस का पंद्रह चौको साठ और माइनस के साठ प्लस ग्यारह कितना हो जाएगा, माइनस के साठ और प्लस ग्यारह यानी साठ में से ग्यारह को घटा देंगे, बचेगा उनचास और माइनस का उनचास बटे चार और बटे इक्कीस है तो इक्कीस को इससे गुणा कर देंगे माइनस के इक्कीस से, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक है, और सात सती उनचास, सात त्रिक का इक्कीस, तो कितना आ जाएगा सात बटे चार गुणे तीन, सात बटे कितना आ जाएगा बारह आ जाएगा। ऑप्शन दो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। एक कैंप में भाग ले रहे लड़कों की औसत आयु सोलह वर्ष है और लड़कियों की औसत आयु तेरह वर्ष है। यदि कैंप में भाग ले रहे लड़के और लड़कियों की औसत आयु का अनुपात दो अनुपात तीन है तो सभी प्रतिभागियों की औसत आयु वर्ष में कितनी? यहाँ पर होना चाहिए कि भाग ले रहे लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात जो है वो दो अनुपात तीन है, ठीक है। लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात, क्योंकि उनकी औसत आयु तो हमें दी ही गई है सोलह वर्ष और तेरह वर्ष, ठीक है। तो लड़के अगर दो हैं और लड़कियां हैं तीन और इनकी औसत आयु सोलह है, इनकी औसत आयु तेरह है, ठीक है। तो टोटल आयु क्या होगी, लड़कों की संख्या गुणे औसत आयु सोलह दूनी बत्तीस और लड़कियों की संख्या गुणित औसत आयु तेरह तिया उनतालीस। टोटल इनकी अगर उम्र जोड़ ली जाए तो कितनी हो जाएगी, नौ दो ग्यारह और चार तीन <coughs> चार तीन सात, इकहत्तर हो जाएगी। और टोटल संख्या कितनी है, तीन और दो पाँच, इकहत्तर बटे पाँच, पाँच से भाग कर देंगे, पाँच कम पाँच, दो पाँच चौको बीस, पाँच दूनी दस, तो चौदह दशमलव दो यहाँ पर टोटल प्रतिभागी हैं, उनकी औसत आयु हो जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस दिया गया है कि एक वृत्त में उत्कीर्ण किए गए उस वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा जिसके विकर्ण की लंबाई सोलह सेंटीमीटर है। तो वर्ग का विकर्ण दिया गया है सोलह सेंटीमीटर और हमें निकालना क्या है, वर्ग का क्षेत्रफल निकालना है। तो दोस्त वर्ग का क्षेत्रफल अगर विकर्ण दिया हो तो क्या होता है, एक बटे दो इंटू विकर्ण स्क्वायर, ठीक है, ये होता है वर्ग का क्षेत्रफल। तो वर्ग का क्षेत्रफल डायरेक्ट निकाल लेंगे, एक बटे दो, विकर्ण कितना है सोलह गुणे सोलह, दो से काटेंगे दो अट्ठे सोलह, आठ से गुणा करा देंगे आठ छंग अड़तालीस, हासिल लगे चार, आठ एक कम आठ चार बारह, एक सौ अट्ठाईस वर्ग सेंटीमीटर इस वर्ग का क्षेत्रफल हो जाएगा। क्लियर है।
आगे क्वेश्चन नंबर 25 लास्ट क्वेश्चन दिया गया है, एक नाव धारा की दिशा में 12 किलोमीटर की दूरी तय करने में 30 मिनट का समय लेती है। धारा की दिशा में, यानी कि जो चाल है उसमें नाव की चाल प्लस धारा की चाल ऐड होगी, ठीक है, 30 मिनट का समय लेती है। और धारा के विपरीत दिशा में उसी चाल से चलते हुए समान दूरी तय करने में 36 मिनट का समय लेती है। तो शांत जल में नाव की चाल ज्ञात करो। धारा की दिशा में कितनी दूर जा रही है, 12 किलोमीटर, और समय कितना ले रही है, 3 मिनट का समय ले रही है। तो धारा की दिशा में इसकी चाल कितनी होगी, अनुकूल चाल 12 यानी डिस्टेंस बटे समय, तो 30 मिनट का मतलब 30 और बटे 60 चला जाएगा 60 ऊपर, क्योंकि घंटे में निकालना है, तो 3 दूनी 6, 12 दूनी 24, 24 किलोमीटर प्रति घंटे। अनुकूल चाल जो है वह 24 किलोमीटर प्रति घंटे आई। और अगर हम प्रतिकूल चाल निकालें तो <coughs> प्रतिकूल चाल बारह बटे छत्तीस गुणे साठ ऊपर कर देंगे, ठीक है, और बारह तिया छत्तीस, तीन दूनी छः यानी बीस किलोमीटर प्रति घंटे प्रतिकूल चाल निकल करके आई है। शांत जल में नाव की चाल, और नाव की चाल क्या होता है दोस्त, नाव की चाल बराबर होता है अनुकूल चाल प्लस प्रतिकूल चाल बटे दो, यानी चौबीस प्लस बीस बटे दो कितना आ जाएगा, चवालीस बटे दो का मतलब बाईस किलोमीटर प्रति घंटे, यानी ऑप्शन तीन सही हो जाएगा, ठीक है। इसे आप इस तरह से भी देख सकते हैं कि अनुकूल चाल का मतलब x प्लस वाई होता है, अगर x नाव की चाल है और y धारा की चाल है तो, और यहाँ पर प्रतिकूल चाल का मतलब x माइनस वाई होता है। X प्लस वाई बराबर चौबीस दिया गया, x माइनस वाई बराबर बीस दिया गया। अगर दोनों समीकरण को जोड़ दिया जाए तो दो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, y से y कैंसिल हो जाएगा, बराबर आ जाएगा चवालीस, और x बराबर कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा, क्योंकि x क्या है, नाव की चाल हमने मानी है, तो नाव की चाल शांत जल में कितनी होगी, बाईस किलोमीटर प्रति घंटे होगी। यह थे आज के आ, इस शिफ्ट के पच्चीस प्रश्न। कैसे लगी है क्लास आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को दोस्त सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि डेली मैं आप लोगों के लिए इस तरह की क्लासें बना रहा हूं, तो डेली आप लोग इस तरह की क्लासें प्राप्त कर सकते हैं अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे साथ लगातार जुड़े रहें, ठीक है। और जितने भी pdf होते हैं क्लास के वो सब मैं टेलीग्राम में अपलोड कर देता हूं, तो वहां पर आप टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वहां से आप सभी जितने भी pdf होते हैं आप प्राप्त कर पाएंगे, ठीक है। और क्लास कैसी लगी है कमेंट करके बताइएगा। मिलता हूं आप लोगों को नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।